होली आने वाली है और उसी के साथ ये हमारी स्पेशल मिठाई जिसका नाम है गुजिया, वो छाने वाली है। ये चाशनी से भरी गुजिया जो कि मुंह में घुल जाने वाली है, आज हम बनाएंगे। बिल्कुल हलवाइयों जैसी बनेगी ये गुजिया। अगर ये टिप्स एंड ट्रिक्स आपने फॉलो कर ली तो ये गुजिया आपकी बाजार से भी अच्छी बनेगी। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ ये गुजिया हमारी रेडी हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गुजिया के लिए डो लगाएंगे। उसके लिए दो कप मैदा लेनी है। मेजरिंग कप नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कोई भी एक कप सेट कर लीजिए। सारे इंग्रेडिएंट्स की मेजरमेंट फिर उसी में कीजिएगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक डाला है चुटकी भर, इससे बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है गुजिया में। मिक्स कर लेंगे, बीच में थोड़ा सा छोटा सा होल करेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे मौन। गुजिया के सही डो के लिए मौन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप यानी कि तकरीबन चार टेबलस्पून मेल्टेड घी लिया है। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, पर घी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। घी ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेना है घी और मैदे को एक साथ में। मिक्स करने के बाद ना हाथों के बीच में इसे रब करना है ताकि मोइन अच्छे से इनकॉर्पोरेट हो जाए मैदे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। ऐसा करने से क्या होगा, गुजिया जो हमारी बनेगी वो बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बनेगी। जब आपने अच्छे से रब कर लिया ना, उसके बाद आपको क्या करना है, इसे एक साथ ला के देखना है। अगर ये जुड़ रहा है, मुट्ठी बन रहा है, तो इसका मतलब है मोइन हमारा बिल्कुल सही लगा है। अब इसमें धीरे-धीरे करके आधा कप पानी ऐड करना है। पानी को और मैदे को ना एक साथ मिला लेना है जब तक कि ये डो इकट्ठा नहीं हो जाता। कभी-कभी एक आधा टेबलस्पून पानी जो है हमें ज़्यादा डालना पड़ सकता है, पर कोशिश करिएगा जो डो है गुजिया का वो बिल्कुल सख्त होना चाहिए। अभी आप देख सकते हो कि डो जो है एक साथ आ चुका है और आप ये सोच रहे होंगे कि ये बबल्स वाला डो कैसा गुंदा है, तो घबराइएगा मत। इस टाइम पे ना मॉइस्ट कपड़े से इसे ढक देंगे आधे से एक घंटे के लिए। जब तक कि डो रेस्ट करता है तब तक हम अपनी फिलिंग रेडी कर लेते हैं। सबसे पहले मैं नट्स रोस्ट करूंगी। उसके लिए कढ़ाई में थोड़ा सा घी ऐड करा है मैंने और पूरा बेस जो है उसे ग्रीस कर लिया है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो टेबलस्पून फाइनली चॉप बादाम, साथ ही दो टेबलस्पून फाइनली चॉप काजू, एक टेबलस्पून पिस्ता। अब इसे ना लो फ्लेम पर रोस्ट करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन कलर के नहीं हो जाते। एक बहुत ही बढ़िया अरोमा आने लगेगी जब ये रोस्ट होंगे तो। एक दो मिनट बाद थोड़े से रोस्ट होने के बाद ना मैं इसमें डाल रही हूँ एक टेबलस्पून किशमिश। थोड़ा सा रोस्ट करना है इसे, इसलिए हमने इसे बाद में ऐड किया है। अब यहाँ पे ऐड कर रही हूँ तीन टेबलस्पून डेसिकेटेड कोकोनट। इसे भी लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेना है अच्छे से जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन कलर का नहीं हो जाता। डेसिकेटेड कोकोनट की जगह ना आप सूखा नारियल भी ले सकते हैं ग्रेट करके, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है गुजिया में। बढ़िया से रोस्ट हो जाए, मॉइस्चर ना रहे, देखिए इस तरीके से। तो एक बाउल में इसे निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए।
अब उसी कढ़ाई को साफ़ करके मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ 200 ग्राम ग्रेट किया हुआ मावा। मावा ना आप घर पे बढ़िया सा बना सकते हैं, इसका लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। इसे कंटिन्यूसली स्टर करते रहना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन कलर का नहीं हो जाता और ये पैन नहीं छोड़ देता, इकट्ठा नहीं हो जाता। इसे लो फ्लेम पर कंटिन्यूसली स्टर करना है। मावा में मॉइस्चर बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, नहीं तो गुजिया जो बना रहे हैं वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी। लगभग तीन से चार मिनट में ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा, भुन जाएगा। बढ़िया से गोल्डन ब्राउन कलर हो चुका है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल में। इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। मावा ठंडा होने के बाद ना कुछ इस टेक्सचर का दिखेगा। मावा को ना अपने हाथों से अच्छे से क्रम्बल कर लेना है, इसमें गट्ठे नहीं रहने चाहिए। इसमें मैं ऐड करूँगी रोस्ट किए हुए नट। हाथ से ही मिक्स कर लिया मैंने यहाँ पे। बढ़िया सी खुशबू और फ्लेवर के लिए यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून इलायची पाउडर, चार पांच स्ट्रैंड्स ऑफ केसर, ऑप्शनल है ये। एक बार फिर से मिक्स कीजिए और साथ ही इसमें ऐड कर दीजिए पाँच टेबलस्पून बुरा यानी कि पाउडर्ड शुगर। कुछ लोग इसे तगार भी बोलते हैं। इसे बिल्कुल तब डालिएगा जब मिक्सचर बिल्कुल ठंडा हो जाए, क्योंकि गरम-गरम में ऐड करेंगे ना तो ये बिल्कुल पिघल जाएगी। हेल्दी ऑप्शन के लिए एक टिप दूं, आप इसकी जगह गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, हाफ जो स्टफिंग है उसको सेपरेट कर लूँगी और उसमें ऐड करूँगी एक टेबलस्पून बुरा और। ये इसलिए क्योंकि मैं यहाँ पे दो तरह की गुजिया बना रही हूँ, एक फीकी और एक चाशनी वाली। फीकी वाली गुजिया में जो स्टफिंग है उसको और मीठा होना चाहिए, तो इसलिए मैंने बूरा और ऐड करी है। अब आती है चाशनी की बारी। एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी ऐड किया है और उसे पूरी कढ़ाई में अच्छे से ग्रीस कर लिया है। हलवाई लोग ना यही ट्रिक अपनाते हैं। चाशनी ठंडी होने के बाद ना जो वाइट वाइट है वो जम जाता है, तो वो ना जमे, इसलिए हमने ये ट्रिक अपनाई है। अब ऐड कर रही हूँ यहाँ पे एक कप चीनी और पौना कप पानी। अब इसे मिक्स कर लीजिए तब तक जब तक ये चाशनी घुल ना जाए। एक बार जो चीनी पानी में घुल जाए ना तो हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, तब तक पकाना है जब तक ये बॉयल नहीं आ जाता। बॉयल आने के बाद ना चार पांच स्ट्रैंड्स ऑफ केसर मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत बढ़िया कलर आता है चाशनी में। अगर आप चाहते हैं बाज़ार में जो गुजिया मिलती है ना हल्का सा कलर वाली, तो इसमें फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। देखिए बढ़िया सा बॉयल आ चुका है, इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। इसे चेक करने का क्या तरीका है, एक स्पून लेंगे और उसे डिप करेंगे। स्पून में थोड़ी सी चाशनी लेंगे चेक करने के लिए। इसे थोड़ा सा ठंडा करने के बाद उंगलियों के बीच चेक करेंगे। अगर ये हल्की सी चिपचिपी हो रही है तो मतलब ये चाशनी रेडी है। फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे लिड से कवर कर देंगे। अब जो डो हमने लगा के रखा था उसे चेक कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया सॉफ्ट हो चुका है। मैं कह रही थी ना घबराइएगा मत। अब इसे तीन चार मिनट के लिए ना नीड करना है ताकि ये मुलायम हो जाए और गुजिया बनाने के लिए रेडी हो जाए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसे नीड करना ज़रूरी है तीन चार मिनट के लिए ताकि ये गुजिया बनाने के लिए रेडी हो जाए। देखिए सॉफ्ट और मुलायम हो चुका है ये। अब ना इस डो को हाफ हाफ कर लेना है और जो ये हाफ क्वांटिटी है ना उसे हाथ से ऐसे रोल करके लंबा करना है। इससे ना आपको पेड़े बनाने में दिक्कत नहीं होगी। रोल करने के बाद इसे हाथ से ही थोड़ा खींचेंगे, फिर इसे इक्वल प्रोपोर्शंस में कट कर लेंगे। ये बहुत ही बढ़िया टिप मैंने आपके साथ शेयर की है। इससे लोई बनाना बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। फिर जो प्रपोर्शंस कट किए हैं उसे हाथ में लेके रोल करेंगे और लोई की फॉर्म देंगे और सारे एक बाउल में डाल के मॉइस्ट कपड़े से कवर कर देंगे ताकि ये सूखे ना। अब एक लोई लेंगे और उसे बेलेंगे गोल शेप में। जो इसकी थिकनेस है वो रोटी से थोड़ी सी पतली थिकनेस होनी चाहिए, एकदम ही पतली नहीं होनी चाहिए पर रोटी जैसी मोटी भी नहीं होनी चाहिए। अगर आपसे गोल रोटी नहीं मिलती तो आप कटोरी कोई भी लेके शेप दे सकते हैं। अब इसे अपनी हथेली पर लेकर चारों साइड पानी लगाएंगे ताकि जब हम इसे बंद करें, सील करें तो इसमें से स्टफिंग बाहर ना आए। अब केयरफुली इसमें एक से दो छोटे चम्मच स्टफिंग के हम डालेंगे। स्टफिंग कम भी नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए। अब इस पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक हमें सील करना है। ध्यान से सील कीजिएगा ताकि ये ओपन ना हो। ऐसे पिंच करते हुए हमें सारी साइड्स में अच्छे से सील करना है। इसे दबा दबा के सील करना इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जब हम इसे फ्राई करेंगे तो स्टफिंग बाहर नहीं आनी चाहिए। अब आता है बहुत ही इंटरेस्टिंग पार्ट, यानी कि शेपिंग। साइड से शुरू करना है। साइड से सबसे पहले इसको फोल्ड करते हुए अंदर की साइड लेना है, फिर उसके बाद पिंच करना है। बिल्कुल ऐसे ही सारा प्रोसीजर होगा, फोल्ड पिंच। हो सकता है पहली एक दो बारी में ये डिज़ाइन ना बने, पर प्रैक्टिस से ये बिल्कुल परफेक्ट बन जाएगा। फिर भी अगर ये बाय चांस नहीं बनता है तो मैं लाई हूँ एक सॉल्यूशन। मैंने ये पूरा रेडी करके रखा है। साइड से फोक से दबा दबा के ये डिज़ाइन देना है। है ना कितना बढ़िया आइडिया। बहुत ही आसान तरीका है। अगर पहला वाला आपको डिफ़िकल्ट लगता है ना तो ये अपनाइए और डिज़ाइन भी बहुत बढ़िया है। कोई भी तरीका अपनाइए, गुजिया आपकी बढ़िया ही बनने वाली है। अगर ये भी नहीं होता तो गुजिया के लिए मार्केट में बहुत सारे सांचे आते हैं, उसको भी आप यूज़ करके इसे शेप कर सकते हैं। सारी गुजिया को एक साथ शेप कर लीजिए और इसे कवर करके रखिए किसी ना किसी पिलो कवर या कोई भी कपड़े से, ताकि जो इसका सरफेस है वो ड्राई ना हो। अब आती है इसे फ्राई करने की बारी। तो एक कढ़ाई में मैंने यहाँ पे घी लिया है, आप चाहें तो तेल भी ले सकते हैं। बिल्कुल लो फ्लेम पर इस गुजिया को डालना है। 140 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए टेम्परेचर। इसे चेक करने के लिए आप हल्का सा डो का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। फ्राई करने के लिए एक्यूरेट टेम्परेचर होना चाहिए। अगर ज़्यादा गर्म होगा तो बाहर से तो सिक जाएगी गुजिया, पर अंदर से कच्ची रह जाएगी। और अगर बिल्कुल भी गर्म नहीं होगा तो ये गुजिया जो है वो तेल पी जाएगी। इसे लो फ्लेम पर हमें फ्राई करना है। हो सके तो जितनी गुजिया हो एक ही बारी में तलें, क्योंकि ये गुजिया जो है ना सिकने में इसे टाइम लगता है।
जब तक इसका बिस्किट कलर नहीं हो जाता तब तक इसे फ्राई करना है लो फ्लेम पर। तो आपको क्या करना है, मॉडरेट हॉट ऑयल में इसे लो फ्लेम पर फ्राई करना है। लगभग 10 से 15 मिनट लगेंगे इसे फ्राई करने में। जैसे ही ये फ्राई हो जाए इसे एक प्लेट में या फिर किसी छन्नी पे निकाल देंगे ताकि एक्सेस ऑयल जो है वो ड्रिप ऑफ हो जाए। तो बिना चाशनी की गुजिया तो रेडी है, पर जो चाशनी वाली गुजिया है उसे गरम-गरम ही गरम चाशनी में आपको डालना है। तो चाशनी को थोड़ा सा गरम कर लें और उसे ढक लें और जैसे ही फ्राई हो जाए तो इसमें ऐड कर दें। सारी गुजिया को चाशनी से अच्छे से कोट कर लें। एक दो मिनट इसी में रखे रहने दें और उसके बाद इसे निकाल लें। है ना बिल्कुल बाज़ार जैसी चाशनीदार ये गुजिया। होली आने वाली है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। बाज़ार की गुजिया को बिल्कुल भूल जाएंगे आप। ऐसे ही बाकी सारी गुजिया भी फ्राई कर लेंगे हम। तो सारी गुजिया हमारी रेडी है, तो किस बात की देरी है, तो इस होली आप ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी। सारी टिप्स और ट्रिक्स को ध्यान में रखिएगा और ये गुजिया आपकी बहुत ही बढ़िया बनने वाली है, मार्केट से भी अच्छी। ये परफेक्ट चाशनीदार गुजिया घर पर ही बनाइए और सह परिवार खाइए। मुझे लिख के ज़रूर बताइएगा ये चाशनी वाली गुजिया होली पर आपकी कैसी बनी और होली पार्टी आपकी कैसी गई। मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.